हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल KEYOF SUCCESS में। दोस्तों ssc gd का जो physical होने वाला है अभी, ठीक है ना, ssc gd 2022 जो वैकेंसी था उसका physical होने वाला है। तो उसमें क्या-क्या document आपको ले जाना है, ठीक है ना, document verification कैसे होगा, क्या-क्या document ले जाना है, ठीक है। अगर ये document नहीं रहेगा दौड़ से, और ये document को दौड़ से पहले आप इस document को बनवा लीजिए, वरना आपको जो है वो ग्राउंड से भगा दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे साफ लिखा गया है कि ssc gd 2022 document verification, ठीक है, दौड़ने से पहले, यानी कि दौड़ से पहले ये सब जो document है, ज़रूरी document, वो आपको बनवा लेना है, क्लियर कर लेना है पहले से ही, ठीक है। नहीं तो जो है वो ऑफिसर लोग क्या करेंगे, वहाँ से आपको भगा देंगे दोस्तों, ठीक है ना, नहीं दौड़ने दिया जाएगा, वहाँ से आपको भगा दिया जाएगा, ठीक है। तो हम बात करते हैं कि कौन-कौन से document को ले जाना ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले लोग पूछते हैं कि सर क्या जन्म प्रमाण पत्र बनाना ज़रूरी है, ठीक है ना। यही आपका पहला क्वेश्चन रहता है कि डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जो है वो बनाना ज़रूरी है या नहीं है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन इस तरह से पूछते हैं, बहुत सारे कमेंट में लोग पूछे हैं कि क्या मूल प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है। मूल प्रमाण पत्र मतलब जो आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट होता है, जैसे टेंथ पास का जो सर्टिफिकेट आता है एक साल छः महीना या फिर दो साल के बाद, वो होता है आपका मूल प्रमाण पत्र यानी कि ओरिजिनल सर्टिफिकेट, ठीक है। इसके बाद में है क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये इस तरह सभी क्वेश्चन लोग पूछते हैं कि सर कि क्या सारे document जो है वो physical के समय लेकर जाना है, जब physical हमारा होगा स्टार्ट तो उस समय जो है वो सारा document लेकर जाना है या फिर कौन-कौन सा document लेकर जाना है। तो ये सारी चीज़ों के बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ, ठीक है। एक एक, एक चीज़ को ध्यान से देखिएगा, और आपके पास अगर document नहीं है उस चीज़ का तो हम भी ये भी बताएंगे कि आप उस document को कैसे बना सकते हैं, कहाँ से बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन है आपका, इसका हम उत्तर दे देते हैं, क्या जन्म प्रमाण पत्र जो है वो बनाना ज़रूरी है या नहीं है, ठीक है। क्या जन्म प्रमाण पत्र बनाना ज़रूरी है या नहीं है। तो दोस्तों अगर जिनका मान लीजिए कि जो क्लास टेंथ का जो सर्टिफिकेट है आपके पास, क्लास टेंथ के सर्टिफिकेट में यानी कि मार्कशीट में अगर वहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ सही सही है तब तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर वहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ जो गलत है तो आप जन्म प्रमाण पत्र आपको बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर आपका क्लास टेंथ के सर्टिफिकेट में डेट ऑफ बर्थ गलत है तो आप जन्म प्रमाण पत्र अवश्य बनवा लीजिए, ठीक है। अगर आपका सही है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये बना आपके मर्जी, आप बनवा सकते हैं या नहीं भी बनवा सकते हैं, लेकिन अगर सही है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आपका जन्म डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट वही वाला काम आपका कर देगा क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट, ठीक है। और ये अगर जिनके पास नहीं है, अगर गलत है, और जिनके पास है भी सही है, फिर भी अगर वो बनवाना चाहते हैं, ठीक है, आपका मन है कि मैं नहीं मैं बनवा लेता हूँ जन्म प्रमाण पत्र, तो वो जन्म प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं आप ब्लॉक से, ठीक है ना। ब्लॉक से आप जाकर जन्म प्रमाण पत्र बना सकते हैं, आप इजी वे में वहाँ से आपको बन के मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इस प्रकार से जन्म प्रमाण पत्र ले जाना जरूरी है, लेकिन डेट ऑफ बर्थ अगर सही रहना चाहिए क्लास टेंथ वाले सर्टिफिकेट पे, ठीक है दोस्तों। देखिए अगला क्वेश्चन आपका आता है कि क्या मूल प्रमाण पत्र होना जरूरी है, ठीक है ना। क्या मूल प्रमाण पत्र होना जरूरी है? तो दोस्तों ये मूल प्रमाण पत्र होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन किसके लिए? जैसे अभी दो हज़ार में जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम दिए होंगे, ठीक है ना 2022 में या फिर 2021 में जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम दिए होंगे तो उनके पास मूल प्रमाण पत्र यानी कि ओरिजिनल सर्टिफिकेट, वही ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो आप परीक्षा दे देते हैं तो एक साल बाद या फिर डेढ़ साल, दो साल बाद जो है वो आपके स्कूल में आता है, ठीक है ना, वो होता है मूल प्रमाण पत्र ओरिजिनल सर्टिफिकेट। अगर वो आपके पास नहीं है तो आप अगर स्कूल में से नहीं मिला है तो आप स्कूल से लिखवा लीजिए, ठीक है ना, या फिर बोर्ड ऑफिस से लिखवा लीजिए कि मूल प्रमाण पत्र अभी नहीं मिल सकता है, ठीक है। अगर आपके पास मूल प्रमाण पत्र है, आप 2021 से पहले आप परीक्षा दे चुके हैं टेंथ क्लास का या फिर ट्वेल्थ क्लास का, तो आपका मूल प्रमाण पत्र होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास नहीं है, भूल गए हैं, तो आप जाकर Bihar board B S C B Patna office में जाके आप निकलवा सकते हैं, ठीक है, ऑफिस में जाके निकलवा सकते हैं मूल प्रमाण पत्र। लेकिन गाइज उनके लिए बहुत ज़रूरी है जो 2021 के पहले जो एग्ज़ाम दिए हैं, ठीक है, 2021 के पहले जो एग्ज़ाम दिए हैं उनके लिए ये सर्टिफिकेट बहुत अत्यंत ज़रूरी है, मूल प्रमाण पत्र। इसको आप लोग रख लीजिएगा, ठीक है ना। जिनके पास नहीं है वो अभी समय है, जाकर बनवा लीजिए या फिर निकलवा लीजिए मूल प्रमाण पत्र, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपका कि क्या सर सारे document जो है वो physical के समय लेकर जाना है। ये बहुत ज़्यादा लोग मतलब पूछे हैं। बिहार बोर्ड जैसे बिहार पुलिस का जो एग्ज़ाम physical चल रहा था उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन और जिस पे हम वीडियो भी बनाए हैं कि जो पूरा जो document है वो physical के समय ले जाना ज़रूरी है या नहीं है, ठीक है। तो गाइज physical के समय जो है वो पूरा document को ले जाना बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है, ध्यान से सुन लीजिएगा, क्योंकि जब पूरा document आपके पास रहेगा तो सबसे पहले आप जाइएगा physical में तो आपका ssc gd में पहले दौड़ होगा, पहले हाइट होगा, इसके बाद में फिर दौड़ होगा, फिर चेस्ट मेजर होगा, फिर जो भी तमाम चीज़ें physical में होनी है वो सारी चीज़ें होंगी। इसके बाद में physical क्वालिफाई कर लेने के बाद में जो है वो आपका तुरंत जो है वो आपका document verification होगा, तो आपको फिर वहाँ से घर आना पड़ेगा, ठीक है ना। तो आपको इतना समय नहीं दिया जाएगा कि आप घर वहाँ से आएँ और फिर document को ले जाएँ, ठीक है। तो आप अपने साथ में पूरा document को ले लीजिएगा physical के समय, ठीक है ना। physical के समय कौन-कौन सा document लेना है उस वीडियो में हम अभी आगे बताएंगे, ठीक है ना। उस समय आपको छः फ़ोटो भी लेकर जाना होगा दोस्तों, छः फ़ोटो ले लीजिएगा। और भी तमाम चीज़ें जो भी document है तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे बारी बारी से कि क्या क्या physical के समय में document ले जाना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए देखिए यहाँ पे क्या क्या ले जाना ज़रूरी है। पहला में है आपका एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट, ठीक है ना। एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट जो आप ssc gd का जब फॉर्म भर रहे थे तो उस टाइम आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिला होगा, उसका प्रिंट ले जाना आपको बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास नहीं है या फिर आप भूल गए हैं तो आप जीमेल पे भी देख सकते हैं, आप आपके जीमेल पे भी होगा। अगर आपको जीमेल पे भी नहीं मिल रहा, मिल रहा है तो आप एसएससी के ऑफिस में जाके वहाँ से आप बोर्ड ऑफिस से निकाल सकते हैं इसको, एप्लीकेशन फॉर्म को, ठीक है। तो ये होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट। इसके बाद में second number written exam admit card, जो आप ssc gd का एग्ज़ाम देने गए थे, ठीक है ना, जो आप ssc gd का एग्ज़ाम देने गए थे उसका एग्ज़ाम का, उस एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड होना ज़रूरी है, ठीक है ना। और तीसरा नंबर क्या है, physical एग्ज़ाम एडमिट कार्ड। जब आपका physical का जो एग्ज़ाम होगा तो उसका भी एक एडमिट कार्ड आएगा, जैसे रिटन का एडमिट कार्ड आया था उसी तरह से physical का भी एडमिट कार्ड आएगा। तो उस physical admit card, physical exam का भी एडमिट कार्ड आपको बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो ये तीन चीज़ आपको अत्यंत ज़रूरी है और भी ज़रूरी है जो हम आपको बताते हैं। पहला क्या है, एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट ले लेना है, रिटन एग्जाम का एडमिट कार्ड ले लेना है और physical एग्जाम का भी एडमिट कार्ड। अभी physical एग्जाम का एडमिट कार्ड नहीं आया है, आएगा तो उस, उसको आपको सुरक्षित रखना है, अच्छे से रखना है। जिनके पास रिटन एग्जाम एडमिट कार्ड नहीं है तो वो जीमेल से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। जीमेल में आपके हो सकता है कि आपको स्टोर होगा, वहाँ पर जीमेल में डाउनलोड होगा, या फिर कहीं से भी आप अगर आप सेव किए होंगे फाइल तो उसको आप निकाल के और आप कागज़ को अपने सुरक्षित रख लीजिए, ठीक है। अगर नहीं है आपके पास में तो आप बोर्ड ऑफिस, एसएससी के बोर्ड ऑफिस में जाइए और वहाँ पे आप निकाल सकते हैं। देखिए आपका चौथा नंबर जो document है वो आपका होगा टेंथ क्लास का जो एडमिट कार्ड होगा उसको ले लेना है, ठीक है ना। ओरिजिनल सर्टिफिकेट, ये सारा का सारा क्या लेना है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेना है। ऐसा नहीं कि आप ले लीजिए डुप्लीकेट फ़ोटोकॉपी ले लीजिए, ठीक है ना। तो टेंथ का एडमिट कार्ड आपको ले लेना है। इसके बाद में टेंथ क्लास का जो मार्कशीट होता है वो वाला ले लेना है, ठीक है ना। मार्कशीट तुरंत मिल जाता है स्कूल से। तो टेंथ का एडमिट कार्ड हो गया, इसके बाद में मार्कशीट हो गया, इसके बाद में टेंथ का जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट होगा, ठीक है ना। ओरिजिनल सर्टिफिकेट यानी कि वही मूल प्रमाण पत्र जो स्कूल या कॉलेज में एक या दो साल के बाद आपको मिल जाता है, ठीक है। तो जिनके पास ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं है तो स्कूल से आप लिखवा सकते हैं कि जो है वो अभी मूल प्रमाण पत्र अभी नहीं मिल सकता है। 2021 के पहले जो 2021 से पहले जितने भी स्टूडेंट हैं उनको ओरिजिनल सर्टिफिकेट मिल गया होगा, वो अवश्य लेकर जाएंगे ओरिजिनल सर्टिफिकेट, नहीं तो आपको भगा दिया जाएगा वहाँ से, ठीक है। और ओरिजिनल सर्टिफिकेट में आप बढ़िया से देख लीजिएगा कि आपका डेट ऑफ बर्थ सही है या नहीं। अगर डेट ऑफ बर्थ सही नहीं है तो आप जन्म प्रमाण पत्र भी आपको बनवाना ज़रूरी हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये सारी चीज़ों को document अगर होगा तो उसको एक बार चेकअप कर लीजिएगा ताकि कोई भी फॉल्ट आपको ना रहे, ठीक है। देखिए आपका अगला जो document होगा वो होगा आपका जाति होगा, आवासीय तथा आय प्रमाण पत्र, ठीक है ना। ये जो होना बहुत ज़रूरी है, जाति आवासीय तथा आय प्रमाण पत्र, ठीक है ना। इसके बाद में अब लोग पूछेंगे कि सर जाति आवासीय तथा आय प्रमाण पत्र जो है वो किस लेवल का बनवाएं, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो ब्लॉक लेवल का तो बनाना ज़रूरी ही है, क्योंकि ब्लॉक लेवल का बनेगा तभी अनुमंडल से बनेगा। तो जो दोस्तों सबसे पहले आप ब्लॉक लेवल से बनवा लीजिए जाति आवासीय, ठीक है ना। और ब्लॉक लेवल पे ही काम नहीं चलने वाला है, आप ज़्यादा रिस्क ना लीजिए, ठीक है ना। ब्लॉक लेवल से अगर बना लेते हैं तो इसको फिर से आप अनुमंडल लेवल पर भी बनवा लीजिए, ठीक है ना। अनुमंडल पर भी बनवा लीजिए इसको। अगर आपके पास टाइम मिलता है तो आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी इसे बनवा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अनुमंडल तक आपको बनवाना ज़रूरी ही है, ठीक है। इसके बाद में है सेकेंड जो है वो आपका बिहार राज्य ओबीसी सर्टिफिकेट, यानी कि ओबीसी सर्टिफिकेट जो है वो बिहार राज्य यानी कि अपने राज्य से, अपने अपने राज्य से बनवा लेना ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कोई भी जो स्टूडेंट है वो असम के हैं तो आप असम राज्य का ओबीसी अब सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिए। मतलब अपने अपने राज्य से रिलेटेड जो जिस राज्य में रहते हैं उस राज्य का ओबीसी सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, ठीक है। इसके बाद में आपका फ़ोटो एंड document, ठीक है ना। फ़ोटो एंड document का फ़ोटो कॉपी, सबसे पहले आपको फ़ोटो ले लेना है, छः से आठ फ़ोटो आप लेकर जाइएगा, ठीक है ना। आठ कम से कम आठ फ़ोटो लेकर जाइएगा। और document का जितना भी आप ओरिजिनल document लेकर जा रहे हैं उस document का दो दो फ़ोटो कॉपी, ठीक है ना, उस document का दो दो फ़ोटो कॉपी आपको लेकर जाना है ज़रूरी, ठीक है। अगर नहीं जाइएगा तो वहाँ पे आपको परेशानी हो सकता है, डंडा भी खा सकते हैं, ठीक है ना। वहाँ पे ए, मतलब बोलता भी है ऑफिसर लोग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। फ़ोटो भी ले जाना है, छः से आठ फ़ोटो ले लीजिएगा। document का फ़ोटो कॉपी करवा लेना है, जो भी ओरिजिनल document रहेगा उसका फ़ोटो कॉपी करवा लेना है। दो दो फ़ोटो कॉपी आपको सबका करवा लेना है। इसके बाद में देखिए यहाँ जो मेन जो है वो कंप्यूटर सर्टिफिकेट अगर आपके पास में है कंप्यूटर सर्टिफिकेट तो, या फिर स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है या फिर एनसीसी का सर्टिफिकेट है, तो ये सब चीज़ें जो है वो लेकर जाना है या नहीं जाना है, ठीक है ना। तो ये जो तीन चीज़ें हैं वो अधिकतर स्टूडेंट के पास में नहीं है, ठीक है ना। तो जिनके पास नहीं है उनको कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपका मेरिट जो है वो नहीं बनेगा, आपका भी मेरिट बनेगा अगर नंबर अच्छा खासा है तो। लेकिन जिनके पास ये सारी चीज़ें हैं तो आपको ज्वाइनिंग कर लेने के बाद जो है वो आपको ऑफिशियल वर्क, थोड़ा सा वर्किंग वर्क में प्रेफरेंस मिलता है। अगर किसी के पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है तो उसको वर्क में प्रेफरेंस क्या मिलेगा कि उसको कंप्यूटर से रिलेटेड वर्क ही दिया जाएगा। अगर स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो उसको स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो है वो वर्क दिया जाएगा। अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो उसमें आपको एनसीसी सर्टिफिकेट के लिए पाँच नंबर जो है वो एक्स्ट्रा आपको मिलने वाला है, ठीक है ना। इसमें पाँच नंबर आपको एक्स्ट्रा मिलेगा एनसीसी सर्टिफिकेट के लिए, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को भी वहाँ पे physical के समय में ये दोनों चीज़ तो भाई अथी ज्वाइनिंग के बाद आप ले जा सकते हैं, ज्वाइनिंग के समय आपको काम आएगा कंप्यूटर और स्पोर्ट्स वाला। लेकिन एनसीसी सर्टिफिकेट आपको ले जाना वहाँ पे ज़रूरी है physical के समय में, ठीक है। physical के समय में आपको एनसीसी सर्टिफिकेट लेकर जाना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को आपको अगर आपके पास नहीं है तो आप अभी से भी बनवा लीजिए, ये सब चीज़ें जो है वो आपको बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। देख लीजिए यहाँ पे ध्यान से फिर से एक बार, एप्लीकेशन फॉर्म का एक प्रिंट होना ज़रूरी है, रिटन एग्जाम एडमिट कार्ड होना ज़रूरी है, physical का एडमिट कार्ड होना ज़रूरी है। इसके बाद में है आपका फोर्थ नंबर में टेंथ का एडमिट कार्ड, इसके बाद में टेंथ का मार्कशीट, इसके बाद टेंथ का ओरिजिनल सर्टिफिकेट। अगर किसी के पास कोई अगर स्टूडेंट ट्वेल्थ पास भी किए हैं तो वो भी ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड, ट्वेल्थ का मार्कशीट और ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट ले लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आगे है आपका जाति आवासीय तथा आय का प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है, वो भी अनुमंडल लेवल से, ठीक है ना, ब्लॉक लेवल से काम नहीं चलेगा, अनुमंडल लेवल से आप बनवा लीजिएगा। अगर समय मिलता है तो डिस्ट्रिक्ट लेवल से भी आप बनवा सकते हैं। और जो ओबीसी जो है ओबीसी कैटेगरी के, वो बिहार राज्य से यानी कि अपने अपने राज्य से जो है वो ओबीसी सर्टिफिकेट आप बनवा लीजिएगा। और फ़ोटो छः गो फ़ोटो ले लीजिएगा और document का भी फ़ोटो कॉपी ले लीजिएगा। जिनके पास एनसीसी का जो सर्टिफिकेट है वो भी आप ले लीजिएगा, उससे आपको नंबर में प्रेफरेंस मिलेगा, कुछ नंबर आपका बढ़ सकता है वहाँ पे, ठीक है। तो आप इन सभी तमाम चीज़ों को अपना document को अच्छे से पहले ही क्लियर कर लीजिए, दौड़ के पहले ही, physical के पहले क्लियर कर लीजिए, नहीं तो आपका वहाँ पे डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जो नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि ऐसे ही आने वाले हर वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाए।